नमस्कार मैं विनीता मालव इसके गर्ब में पल रहे बच्चे के लिए बहुत ही खास होता है इसमें कई तरह की पोशप्ता तो होते हैं जो मा और बच्चे दोनों के लिए बेहत फायते मन्द होते हैं एक रिसर्च के अनुसार इस दोरान विटामिन C प्रिचुर मात्रा में सेवन करने से संक्रमन का खत्रा कम होता है इससे बच्चे का दिमाग भी स्वस्थ रहता है एक प्रेगनेंट विमेंद को रोजाना 80-85 मिलिग्राम विटामिन C का सिवन करना चाहिए हलंकि हर महिला की गर्बावस्ता इस्तिति अलग-अलग होती है तो आपको अपनी प्रेगनेंट से स्टेटस के अनुसार ही विटामिन C लेना चाहिए ओरेंज खाने से तनाव दूर होता है दर असल इसमें पोटेशम की प्रियाप मात्रा होती है जिसके चलते ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है ऐसे में प्रेगनेंसी टाइम में महिलाओं को तनाव दूर करने के लिए संत्रा खाने चाहिए संत्रे में प्रियाप मात्रा में फाइबर पाये जाते हैं जिससे कॉंस्टिपेशन की समश्या नहीं होती है प्रेगनेसी टाइम में रेगुलर संत्री का सिवन करने से यूरीन में पेस लेवल बढ़ जाता है ऐसे में किड्नी के स्टून के उपचार के लिए उसका इस्तेमाल करना बेहर उप्योगी होता है संत्रा फॉलेट का अच्छा मादयम है गर्वती मैलाओं के लिए फॉलेट एक बेहर महत्पूंट ततो होता है ये रेड बलेड सेल्स का निर्मान करता है साथ ये न्यू सेल्स के लिए भी एहम भूमेकाने बाता है प्रेग्नेंसी टाइम में शेरेर में पाने की कमी नहीं होने चाहिए। झाल